नमस्कार, lunar astro में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है वो है केंद्र के अंदर चौथा घर, क्योंकि हम लोग केंद्र की सीरीज करें, उसके बाद हम लोग पनफर पे जाएंगे, फिर अपोकिलम पे जाएंगे, उपाच्य हाउस करेंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो है 4th House. पर उससे पहले आप लोगों के जो क्वेश्चंस थे लास्ट टाइम के कमेंट सेक्शंस में, उसके अंदर बहुत सारे लोगों ने एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि मेरे लगन में 3 ग्रह हैं या 2 ग्रह हैं, तो किसका रिजल्ट ज़्यादा होगा। आप बोल रहे हो कि अगर शनि का लगन हो तो इंसान का जो शरीर है वो पतला होता है, उसकी आंखें बहुत बड़ी बड़ी गहरी आंखें होती हैं, अगर ये सब चीज़ें हैं, लेकिन मेरे को तो 3 ग्रह बैठे हैं या 2 ग्रह बैठे हैं, किसका असर ज़्यादा होगा। तो हमेशा ना जब भी किसी भी घर में, और ये सिर्फ लगन के लिए नहीं, ये किसी भी घर के लिए एप्लीकेबल है, किसी भी घर के अंदर मान लीजिए 4 ग्रह बैठे हैं, 5 ग्रह बैठे हैं, तो पहली बात तो ना उस घर की जो एनर्जी है या पोटेंसी है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है, क्योंकि किसी का भी क्लियर मैंडेट नहीं आया है। दूसरी चीज, आपको हर ग्रह का कुछ ना कुछ असर दिखाई देगा, जैसे कि शनि और बुध लगन में बैठ जाए तो ना ऐसे बंदे की जो शक्ल होती है वो ऐसे लगती है जैसे बुढ़ा बच्चा, क्योंकि शनि बुढ़ापे का कारक है। और जब शनि कहीं पर लगन में होता है ना, तो आपको ऐसे लोगों की शक्ल इस तरीके से मिलेगी, आप उनको देखते ही बोलोगे कि ये ना बुढ़ा ही पैदा हुआ है, क्योंकि शनि लगन के अंदर बहुत गंभीर फेस देता है। यही साथ में अगर सिर्फ अकेला अगर बुध होता तो बुध जो है ना बच्चों की तरह शक्ल देता है। बुध बहुत छोटे छोटे दांत देता है, बच्चों की तरह स्माइल बहुत चौड़ी देता है। तो ना शनि और बुध होंगे ना तो आपको दिखाई देगा कि जब वो व्यक्ति बड़ा हो रहा होता है ना, उसके जो फेशियल फीचर में स्पेशली उसके जो दांत का जो पार्ट होता है वो बिल्कुल बच्चों की तरह रहेगा, चेहरा हमेशा गंभीर रहेगा, बड़ी बड़ी आंखें रहेंगी। ये शनि और बुध की निशानी है। तो आपको देखना है, आप उसके अंदर साइन देखिए, अगर शनि का साइन प्रोमिनेंट हो गया है, जैसे कि कैप्रिकॉन आ जाए, एक्वेरियस आ जाए, लिब्रा आ जाए, जिसमें शनि ताकतवर है, तो शनि की ज्यादा चलेगी, लेकिन बुध का भी असर रहेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि बुध का असर खत्म हो जाए। यहाँ पे अपोजिट ग्रह आ जाए, जैसे कि शनि सूर्य आ जाए, तो आपको ना पर्सनालिटी के अंदर भी कॉन्फ्लिक्ट नजर आएगा, बॉडी के अंदर भी कॉन्फ्लिक्ट नजर आएगा, क्योंकि ठंडे और गर्म ग्रह अगर एक राशि में मिल रहे हैं गर्म जगह पे, क्योंकि लगन ना हमेशा गर्म है, सातवां घर हमेशा ठंडा है, इसलिए लगन का जो रंग है, मंगल का जो रंग है ज़ोडिएक के अंदर हमेशा लाल है, वहां पर ठंडे ग्रह नहीं चलते। सातवें ग्रह में ठंडी जगह, वहां पर गर्म ग्रह नहीं चलते। कभी ना सातवें ग्रह में सूर्य हो मंगल हो वो नहीं चलेंगे। तो अगर आपको कभी भी ये कंफ्यूजन हो ना कि मेरे को दो घर, दो प्लानट्स हैं, तीन प्लानट्स हैं, देखिए पहली चीज राशि किसकी है, उसके बाद एरिया किसका है।
4th House में कैप्रिकॉन हो तब भी है तो वो घर जुपिटर का ना, वो है तो इमोशनल घर ना, जुपिटर की ज्यादा चलेगी। सैटर्न बैठा हो, सैटर्न की दशा हो, दशा की ज्यादा चलेगी, क्योंकि दो चीजें हैं, एक स्पेस है, दूसरा टाइम है। तो स्पेस तो आपको मिल गया, स्पेस तो आपको मिल गया कि लगन में शनि, सूर्य, मंगल मिल गए। दूसरी चीज है टाइम किसका है। अगर मंगल का टाइम है तो मंगल ऑटोमेटिकली मोर पावरफुल है बाकी दोनों ग्रहों से, क्योंकि अभी उसका टाइम है। चंद्रमा जिस नक्षत्र से जा रहा है वो मंगल का नक्षत्र है, मंगल पावरफुल है। और मंगल अगर 4th House को रूल करता है या 5th House को रूल करता है आपके चार्ट में, या सिक्स्थ हाउस, जिस भी हाउस को रूल करता है, 4th House को रूल करता है, तो आपको इस दशा के अंदर घर से रिलेटेड, हाउस से रिलेटेड बहुत सारे जो इवेंट्स हैं लाइफ में होने चालू हो जाएंगे। आपको डिस्कम्फर्ट्स होने चालू हो जाएंगे क्योंकि मंगल की दशा आनी चालू हो गई है। आपके लिए प्रायोरिटी 4th House बन जाएगा। देखिए हमारी जो पूरी लाइफ है ना, उसके अंदर जो दशा है ना, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए होती है क्योंकि वो आपकी लाइफ का पैटर्न है। इस बात को बहुत ध्यान से सोचिएगा कि वो आपकी लाइफ का पैटर्न है और लाइफ के अंदर ना सबसे बड़ी दिक्कतें और सबसे ज्यादा ब्लेसिंग्स उसी जगह पे आएंगी। जैसे कि सपोज कीजिए अगर आपके आठवें घर में बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, बहुत सारे लोगों के आप देखिएगा जो जितने भी फेमस सेलिब्रिटीज हैं या ओशो के अगर आप आठवें घर में देखेंगे, सबसे ज्यादा जो ट्रबल है ना वो इनहेरिटेंस का है। लोग लड़ रहे हैं, मर रहे हैं आपस में कि मेरे को इनहेरिटेंस मिल जाए उनके जाने के बाद। तो आपको जीते जी तो परेशानी नहीं होगी, लेकिन आप मरते मरते ना ऐसे बीज डाल के जाएंगे कि वो लाइफ टाइम ना लड़ाई झगड़े का कारण बन जाएगा। आठवें घर के अंदर बहुत सारे प्लैनेट्स, अगर आपके लगन के अंदर बहुत सारे ग्रह हैं, आप जीते जी अपने लाइफ के अंदर बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स अपनी पर्सनालिटी की वजह से करके जी के जाएंगे। आपकी जो दशा चलती है ना, दशा, दशा से बड़ा कोई नहीं होता, ध्यान रखिएगा। दशा के अंदर ही आप डिटरमाइन हो जाते हैं कि मेरे को ये काम करना है, मेरे प्रायोरिटी है। तो अगर 4th Lord की दशा है तो उसके लिए प्रायोरिटी घर है, उसके लिए प्रायोरिटी सुकून है। 10th House की दशा है, उसके लिए प्रायोरिटी करियर है। लगन में बैठे हुए ग्रहों की दशा है, उसके लिए प्रायोरिटी वो खुद है। छठे घर की दशा है, प्रायोरिटी लड़ना झगड़ना मेहनत करना, मैं अब और कहां पे कैसे कर सकता हूं, कहां पे एफर्ट डाल सकता हूं, इसकी दशा है। तो अब इस प्रिंसिपल को अप्लाई कीजिए कि सिक्स्थ लॉर्ड अगर लगन में बैठा हो कैसा होगा ऐसा व्यक्ति, जिंदगी भर एफर्ट्स करेगा, यही तो है उसकी लाइफ का एक गोल। तीसरे घर की दशा है, थर्ड लॉर्ड लगन में बैठा है, लाइफ टाइम उसने, इस व्यक्ति ने दुनिया भर से कुछ ना कुछ सीखना है, क्योंकि ना एक श्लोक है कि अगर तीसरे घर में बेनिफिक्स हो, ऐसा व्यक्ति रिलीजियस सेरेमन सुनता है, और यही अगर मेलेफिक्स हो, गुलिका मांडी हो, शनि मांडी हो, ऐसे व्यक्ति हमेशा गंदी बातें सुनता है, उसका ब्रेन नेगेटिवली प्रोग्राम होता चला जाता है। ये शंभु होरा प्रकाश आर संता नाम की बुक के अंदर एक श्लोक है। आप जब पढ़ रहे होते हैं ना, आप पढ़िए मत, आप देखिए कि बारीक चीजें कहाँ पर हैं, उसके बीच में क्या लिखा हुआ है, जो नहीं लिखा गया वो कहाँ पे लिखा गया है, क्योंकि वो आपको बता रहे हैं कि बेनिफिट्स हैं तो ऐसी चीजें सुन रहे हैं, मैलेफिक्स में क्या सुन रहे हैं। और सुनने से होता क्या है, सुनने से ना आप प्रोग्राम होना चालू हो जाते हैं। आप लगातार किसी ऐसे व्यक्ति के साथ बैठिए जो लगातार आपको नेगेटिवली प्रोग्राम कर रहा हो, बोल रहा हो कि ये बेकार है, वो बेकार है, ऐसा करने से ऐसा हो जाता है। आप इवेंचुअली वो होता हो या नहीं होता हो, आप नेगेटिवली इतने प्रोग्राम हो जाएंगे कि आपको लगने लग जाएगा कि ऐसा होता है, क्योंकि आपको कॉन्शियस लेवल वहां पर जा रहा है। ये दशा ना कॉन्शियस लेवल है। आपको कॉन्शियस लेवल्स को चेंज करने के लिए चंद्रमा की दशाएं, महादशा और अंतर्दशा बदलती है। तो जब कभी भी जिस भी ग्रह की दशा चल रही हो, जिस भी राशि की दशा चल रही हो, जिस भी घर की दशा चल रही है, वो प्रायोरिटी है। तो जब भी कभी दशा देखते हैं ना, 4th House पे आऊंगा जस्ट कुछ मिनट के अंदर, जब भी कभी भी हम दशा देखते हैं तो दशा के अंदर आप ये देखिए कि वो रूलर कहाँ का है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके पास, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को वो एग्जीक्यूट कौन कर रहा है। सपोज कीजिए आपकी दूसरे घर की दशा है जो कि बोलती है कि पैसा कमाना है, परिवार को संभाल के रखना है, कुछ एक्यूमुलेट करना है, यही तो है दूसरे घर की दशा। वो दूसरे घर का जो मालिक है वो लगन में बैठा है, तो बोल रहे हैं कि ठीक है, ये तो धन योग बन गया ना, दूसरे घर का मालिक लगन में, क्योंकि आपके एफर्ट्स आप करने वाले हो परिवार, अ, पैसे के लिए और मिल भी जाएगा। अब इसको एग्जीक्यूट कौन कर रहा है? क्या ये शनि एग्जीक्यूट कर रहा है, ये मंगल एग्जीक्यूट कर रहा है, रा-, राहु एग्जीक्यूट कर रहा है, कौन एग्जीक्यूशनर कौन है? वो जो एग्जीक्यूट करने वाला प्लैनेट है ना, वो अपना फ्लेवर उसमें ऐड करेगा। तो इंपॉर्टेंट ये नहीं कि ग्रह कौन कहाँ बैठा है, वो होता है रूलर कौन है, किसको जिम्मेदारी दी गई है आपके लिए पैसा कमाने की। और उसके बाद जैसे जितने predictions ऐड हो सकते हैं उसके अंदर, उसके अंदर predictions ऐड करते चलिए। और predictions बहुत सिंपल है। उसके बाद आप इसके अंदर गलत नहीं जा सकते अगर आपने इतना बेसिक्स भी फॉलो किया तो। तो 4th House की दशा, 4th House हमारा एक बहुत बड़ा पिलर है। चौथा घर वो जो हमारे को जिंदा रखता है इमोशनली। आपके पास ना सब कुछ हो और आपका समाज आपके पास नहीं हो, आप इमोशनली ड्रेन्ड हो जाएं, समझ लीजिएगा ये बहुत बुरा वक्त है, क्योंकि कुछ लोग जो फॉरेन चले जाते हैं ना या अपना घर छोड़ के जाते हैं, वो सबसे पहले ना इमोशनली ड्राई अप होते हैं, क्योंकि 4th House के अंदर मैलेफिक्स चाहिए होते हैं। आपको अपनी भाषा बदलनी है, खाना बदलना है, सब कुछ जो कुछ भी आपको सिखाया गया बड़े होते हुए, हर चीज़ को ख़त्म करना है। ये 4th House की दशा के अंदर कंफर्ट्स एंड डिस्कम्फर्ट्स हैं। एक श्लोक है फिर से शंभू होरा प्रकाश से कि अगर 4th House का मालिक जरूरत से ज़्यादा ताकतवर हो, एग्जॉल्टेड हो in comparison to 10th house lord, दसवें घर के मालिक के अपेक्षा में, ऐसा व्यक्ति लाइफ टाइम काम नहीं कर पाता। अब इसके पीछे का मतलब ये है कि 4th House ना हमारा कंफर्ट जोन है, 10th House हमारा डिस्कम्फर्ट जोन है, क्योंकि कर्म करने के लिए डिस्कम्फर्ट होना पड़ता है ना, तंग होना ही काम करना है। वो लोग ब्लेस्ड हैं जिनका 10th Lord अच्छे तरीके से प्लेस्ड है, क्योंकि वो लोग काम करते हुए खुशी ढूंढ लेते हैं। जो लोग अपने काम में खुशी ढूंढ लेते हैं वो सबसे ज्यादा लकी हैं, क्योंकि उन्होंने सबसे डिफिकल्ट हाउस के अंदर सबसे ज्यादा अच्छी चीज ढूंढ ली है, कि उनको पता है डिस्कम्फर्ट ही होना है। तो 4th House के अंदर जब कोई प्लैनेट्स आते हैं वो आपके सुकून को बढ़ाते या घटाते हैं। तो बढ़ाएगा कौन? कि अगर यहाँ पे फिफ्थ लॉर्ड आ जाए, फर्स्ट लॉर्ड आ जाए, फर्स्ट लॉर्ड 4th House में हो, फिफ्थ लॉर्ड 4th House में हो, नाइन्थ लॉर्ड 4th House में हो, कि आपके जितना भी पुण्य है वो इवेंचुअली आपके, मतलब अगर मैं बता रहा हूँ, अगर आपके पास आज की डेट में घर है ना रहने के लिए, आपके पास एक व्हीकल है जो ठीक ठाक चलता है, चाहे वो कैसा भी है, मतलब बस वो चल एक जगह से डिस्टेंस पॉइंट ए से पॉइंट बी तक आपको सेफली पहुंचा पा रहा है बिना रुके। आपके पास एक घर है जो आपका है, जिसके अंदर आप आराम से सुकून से रह पाते हैं, ये सबसे बड़ा राजयोग है। आप दो वक्त खाना आराम से बैठ के खा पाते हैं शांति से, ये बहुत बड़ा राजयोग है। क्योंकि जिन लोगों का 4th House नहीं अच्छा होता उनके पास हो सकता है पैसा बहुत हो, स्टेटस बहुत हो, लेकिन ना वो खाना भी दो वक्त का आराम से अगर बैठ के ना खा पाए, अपने घर में सुकून से ना बैठ पाए, वो खुशी ना, वो खुश ना हो पाए हर उस छोटी चीज़ के लिए जो कि नेचर ने उनको दी है। तो ये बहुत बड़ा ट्रबल है लाइफ के अंदर। तो 4th House में ना, मतलब 4th House का एक और श्लोक है कि जब कभी भी चौथे घर की दशा आती है और चौथे घर का मालिक 12वें या 8वें में बैठा हो, या फिर 4th House की महादशा के अंदर 12th House की अंतर्दशा या 8th House की अंतर्दशा आ जाए, या छठे घर की अंतर्दशा आ जाए, ऐसी दशा में इंसान को खाने के लिए किसी और पे डिपेंड होना पड़ता है। आप देख लीजिएगा, आप ना अंतर्दशा भी निकालेंगे ना, एग्जैक्टली फिट बैठती है, आपको डिस्कम्फर्ट होने लगता है, क्योंकि 4th House का कनेक्शन 12th House से या 8th House से या 6th House से हो गया। 4th House का रेमेडी कितना सिंपल है ना कि आपको डेली आराम से बैठ के खाना खाना है, क्योंकि चंद्रमा का घर है, एग्जॉल्टेड होता है फैमिली के घर के अंदर। आप जब परिवार के साथ बैठ के लंच या डिनर या ब्रेकफास्ट करते हैं एक अच्छी जगह पे बैठ के डाइनिंग टेबल पे, या घर के किसी ऐसे सेंटर पोर्शन में जहां पर आप बात करते हुए एक दूसरे से खा पाए। यही उसका सबसे अच्छा रेमेडी है 4th House का। बहुत सारे लोग फोन देखते देखते या टीवी देखते देखते लंच कर लेते हैं, डिनर कर लेते हैं, बात नहीं करते दूसरे से। इवन रेस्टोरेंट्स के अंदर एक दूसरे से आके बात नहीं करते जब वो खाना खाने के लिए जाते हैं, या फिर वो ऐसी जगह खाना खाना पसंद करते हैं जहाँ पे बहुत सारी भीड़ हो और जहाँ पर वो आराम से ना बैठ पाए। ऐसा खाना ना आपके शरीर के तो सुख देगा नहीं। अपने खाने के लिए आप जितना पिकी चूजी हो सकते हैं ना, हो जाइए, इसमें कोई शर्म की बात नहीं। रीजन बीइंग इज कि खाना ही आपको बनाता है, खाना ही आपके विचार जनरेट करने वाला है, खाना ही आपको आइडियाज देने वाला है। तो आप ऐसा कैसे कर सकते हैं ना कि आपकी लाइफ की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दिन में 2 टाइम खानी है और आपका बॉडी अच्छा है तो 3 टाइम खानी है, वो उसको आप फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। उसके अंदर ना आप खाना खाने के टाइम पे आप कुछ और नहीं कर सकते, क्योंकि सेम फूड हमारी बॉडी के अंदर जाके डिफरेंट तरीके से रिएक्ट करता है जब हम उसको डिफरेंट कंडीशंस में खाते हैं। 4th House ना खुशी है। 4th House के अंदर अगर मैलेफिक्स आ जाए, शनि आ जाए या शनि राहु आ जाए, तो अब आपको पता है कि देखिए यहाँ पे ना, और ये नेचुरली मैलेफिक्स है, भले ही वो फोर्थ लॉर्ड 4th House में बैठा हो, या फिर सपोज कीजिए लिब्रा लगन के लिए 4th House में मार्स एग्जॉल्टेड हो जाए, एक तो शनि का साइन, ऊपर से मंगल एग्जॉल्टेड। अब आप सोचिए कि ऐसे व्यक्ति को ना घर के अंदर सुकून कैसे मिलेगा। आपको ना रेमेडी मार्स और सैटर्न का करना है या सैटर्न राहु का करना है। तो आप देखिए कि सैटर्न 4th House में बैठा है ना, उस सैटर्न का पहला रिक्वायरमेंट है कि अपना घर छोड़ना पड़ेगा। क्यों छोड़ना पड़ेगा? क्योंकि ये 4th House सैटर्न ना आपको, सैटर्न का काम है कि वो आपको मेहनत करवाए बिना कुछ नहीं देगा। इसका रेमेडी है कि अपना घर साफ करने की हैबिट डालिए, क्लीन मतलब सुपर क्लीन। घर में ना कुछ भी ऐसी चीज स्टोर मत कीजिए जो आपको लगता हो ना कि मेरे को 6 महीने बाद काम आएगी, या एक कपड़े मेरे को बाद में काम आएंगे, या ये चीज़ मेरे को मैं कभी यूज़ कर सकता हूँ, या फिर चलो मैं घर के अंदर रिपेयर करना स्टार्ट कर देता हूँ। मत कीजिए, घर को ना क्लीन करना स्टार्ट कर दीजिए। कुछ भी, कोई भी स्टोरेज सिस्टम मत रखिए घर के अंदर। जितना ज़्यादा आप स्टोर करते जाएंगे ना, उतनी लाइफ के अंदर आपका दुख बढ़ता जाएगा, क्योंकि शनि है ना, शनि ऐसे दुख इकट्ठा करता है। शनि का काम है इकट्ठा करना हर उस चीज को जो कबाड़ी के पास होती हो। राहु का काम है चीजों को बड़ा बनाना। मतलब मेरा एक बहुत क्लासिकल एग्जाम्पल मैं देता हूँ अपने एक फ्रेंड का, ये बहुत बार मैंने बताया भी है। 4th House राहु एक्वेरियस, उसने जिस दिन से घर बनवाया ना, उस दिन से वो परेशान है। मतलब वो घर बिकने के अंदर भी बहुत सारे केसेस हुए और वो फाइनली डिवोर्स हुआ, उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई। वो 4th House राहु ना एक्सपेंशन है और अनरियलिस्टिक एक्सपेंशन है। 4th House राहु को हवाई के लिए नहीं बनाने चाहिए। हवाई के लिए मतलब कि मैं ऐसा घर बनाऊंगा, उसके अंदर ये बनाऊंगा, नहीं। आपको बहुत केयरफुल रहना है कि राहु ना आपको अनरियलिस्टिक गोल्स देता है 4th House में। आपको बहुत क्लियरली करना है कि मेरे को मिनिमलिस्टिक डिजाइन्स के साथ रहना है। 4th House राहु है, मेरे को ये देखना है कि मैं कैसे ग्राउंडेड रह सकूं। 4th House राहु ग्राउंडेड नहीं रहने देता, हवा में बातें करता है। यही 4th House राहु एक्सट्रीम ट्रबल करता है क्योंकि ये जेनिथ पे है और ये राहु के लिए अच्छा घर है नहीं। 4th House राहु जब कभी यहाँ पे मार्स आ जाए, मार्स लड़ाई झगड़ा है, मार्स इमोशनल ट्रबलेंस है। आप कभी सोचिए, मतलब 4th House ना आपका ब्रीदिंग कैपेसिटी है, आप किस तरीके से कितना अच्छा ब्रीथ कर पाते हैं। आपने कभी सोचा कि हनुमान जी को ना जो फेस दिया गया, ठीक है बोला गया कि ये वानर का फेस है, पर ऐसा ही क्यों दिया गया? क्योंकि आप ना कभी सोचिएगा कि गणेश जी को सूंड क्यों मिली। जो मेरी नक्ष-, नक्षत्र की बुक है, मैंने उसके अंदर भी इसका कुछ एक्सप्लेनेशंस दी हैं नक्षत्र के अंदर। जब आप ताकत लगाते हैं ना तो आप अपने मुंह के अंदर पूरी की पूरी एयर फ्लो कर देते हैं, क्योंकि ये जो सिंबॉलिक दिए गए हैं ना नक्षत्र, ये नक्षत्र बताता है, नक्षत्र वायु तत्व है, ये बताता है कि आपको किस तरीके से आप ब्रीदिंग पैटर्न्स करते हो। तो एज अ सिंबॉलिक, जैसे बच्चों को समझाने के लिए कहते हैं कि जिसका मंगल अच्छा होता है उसका फेस जो है वो मुंह में ऐसे हवा भरता है, क्योंकि आप जब भी किसी को मारते हैं, लड़ते हैं, तो आप इवेंचुअली अपना मुंह फुलाते हैं और अपनी हे, अपनी जो सांस है वो यहाँ पे रोकते हैं। तो दिखाया गया कि देखिए मार्स ना एक्सट्रीमली पावरफुल है, तो उसकी वजह से हनुमान जी का जो फेस है वो मंकी की शेप में दिखाया गया, क्योंकि वो मुंह हवा से फुला हुआ दिखाया गया। पर यही गणेश जी को देखिए, जस्ट अपोजिट है कि गणेश जी की सूंड है, क्योंकि गणेश जी ना बिल्कुल मूल तक, मतलब नाभि के नीचे तक ऑक्सीजन लेके जानी है, तो उसके लिए आपको बहुत डीप, डीप ब्रीदिंग पैटर्न चाहिए ना, आपको बहुत देर तक सीखना है। तो दिखाया गया कि एक लंबी सी सूंड है, मूल नक्षत्र है, तो जब आप बिल्कुल डीप ब्रीथ करते हैं तो उसकी वजह से सूंड का एक सिंबॉलिक एक्सप्रेशन है। लेकिन जब आप ये देख रहे हैं कि ब्रीदिंग पैटर्न्स किस तरीके से आपको डिसाइड कर सकते हैं, मार्स 4th House के अंदर बेस्ट रेमेडी है कि आप ना अपने आप को शांत रखिए और स्पेशली इमोशनली शांत रखिए। मार्स का है सिबलिंग्स है, ठीक है, तो सिबलिंग्स का इंटरफेयर अपने घर में मत होने दीजिए। देखिए बहुत सिंपल सा रेमेडी है, सिबलिंग्स का इंटरफेयर अपने लाइफ में मत होने दीजिए। सिबलिंग्स के साथ कोई भी लैंड का डील मत कीजिए।
लैंड लेते वक्त, क्योंकि मार्स 4th House है ना, आप जल्दबाजी में लैंड लेंगे, प्रॉपर्टी लेंगे और हमेशा गलत डिसीजन रहेगा। मार्स 4th House के अंदर अगर ये एग्जॉल्टेड भी है, बहुत सोच समझ के प्रॉपर्टीज के अंदर इन्वेस्ट करना है और अपने घर के अंदर किसी भी तरीके से अपने सिबलिंग्स के घर के आसपास घर मत बनाइए। ये मार्स 4th House का रेमेडी है। पृथ्वी को, 4th House है ना, इमोशनल है, पृथ्वी को मीठा दीजिए। मतलब डेली आप जब कोई भी एक पौधा लगाइए, जैसे आंकड़े का पौधा, आंकड़े के पौधे को दूध के अंदर शक्कर मिला के डेली दीजिए। इससे भी मार्स 4th House या मैलेफिक्स अगर 4th House में हो तो वो भी कंट्रोल होते हैं। और एक और सबसे अच्छा रेमेडी ये है कि आप जिस भी पृथ्वी पे रह रहे हैं, जिस भी जगह पे रह रहे हैं, डेली सुबह उठते ही पृथ्वी का धन्यवाद करने के लिए पृथ्वी को हाथ लगाइए और बोलिए कि धन्यवाद आज के लिए, आपने रहने के लिए जगह दी। क्योंकि हमको लगता होगा कि हम पैसे देके ना जमीन खरीद सकते हैं, ऐसा है नहीं। वो पृथ्वी जब तक नहीं चाहती ना, हर पृथ्वी का एक वाइब्रेशन है, हर, हर जगह का एक वाइब्रेशन है। आप देखिएगा, आप ना कभी भी हाईवेज पे चलते हैं, किसी भी सिटी में जाते हैं ना, एक पर्टिकुलर एरिया है वो वहां पर, and specially south part of any city, मतलब आप देखिएगा किसी भी सिटी का साउथ या वेस्ट हमेशा प्रॉस्परस मिलेगा। जैसे ही आप नॉर्थ में आते हैं ना किसी भी सिटी के, ये ईस्ट में आते हैं, आपको ना हमेशा गंदगी और जितने भी क्या बोलते हैं ना इम्प्रॉपर वेज हो सकते हैं ना रहने के, छोटे छोटे घर, वो सब कुछ आपको नॉर्थ या ईस्ट में मिलेगा। कहीं भी, भी साउथ में आपको ऐसा नहीं मिलेगा। बहुत कम ऐसा सिटीज होंगे जहाँ पे आपको ऑब्जर्व करेगा, क्योंकि हर धरती का वाइब्रेशन है। आप सिटी के कौन से पार्ट में रहने हैं ध्यान से देखिएगा, ये ऑब्जर्वेशंस हैं। आप कौन से फेसिंग में रह रहे हैं ये भी देखिएगा, क्योंकि वास्तु आपको लगता होगा कि आपके घर से, आपके एक फ्लैट से चालू होता है, ऐसा नहीं होता। आप किस लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पे रह रहे हैं, कि आपकी जो एनर्जी है ना वो आपके लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड है। एक पर्टिकुलर रीडिंग मेरे को याद है कि कंसल्टेंट के पास एक रिक्वेस्ट आया, जब वो बुकिंग आती है रीडिंग में, तो उन्होंने बोला मेरे को ना 4th House के लॉन्गिट्यूड से मेरे को रीडिंग करके दो। ये स्पेसिफिक रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमारे पास ज़्यादातर रीडिंग वाले एस्ट्रोलॉजर्स आते हैं। तो वो जो रीडिंग था ना वो अपने आप में एक ब्रिलियंट रीडिंग्स में से एक है कि 4th House के लॉन्गिट्यूड्स से निकाल के बहुत सारी प्रेडिक्शंस करके दिए, क्योंकि वो रीडिंग ही स्पेसिफिकली 4th House के लिए था। तो डी फोर के लॉन्गिट्यूड से, सॉरी डी फोर के लॉन्गिट्यूड्स निकाल के वहां से रीडिंग्स करके दिए। वास्तु के लिए या क्या बोलते हैं 4th House के लिए, जो आपका घर है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट जगह है जहां पे आके आप सुकून से बैठ सकते हैं, ये 4th House अगर खराब है ना, आपके पास व्हीकल खराब है, आपका घर खराब है, आप जिंदगी में कभी ग्रो नहीं कर पाओगे, ध्यान रखना। आप कुछ भी करते हो, आपका व्हीकल हमेशा मेंटेन रखिए, साफ रखिए, सिंपल सा व्हीकल रखिए। ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर है, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना है, वो कोई भी हो सकता है। छोटा सा घर हो लेकिन साफ सुथरा हो, अच्छी जगह पे हो। अच्छी जगह इन द सेंस कि आसपास आप देखिएगा ना एनर्जीज किस तरीके से होती हैं। आप जब घर लेने के लिए जाएं, जब आप देखिएगा आसपास क्या किस तरीके की एनर्जीज हैं, और आपको एनर्जी समझ में मत नहीं आए, मत लीजिए घर। 2 साल 3 साल वेट कीजिए, क्योंकि जब तक वो एनर्जी आपकी नहीं, और आपको वही घर मिलता है जैसी आपकी एनर्जी है, इसमें कुछ भी आप नहीं बदल सकते। आप अपनी एनर्जी बदलिए, घर बदल जाएगा, क्योंकि वहां की वो धरती आपको बोलेगी अब मेरा आपसे कर्म पूरा हो गया। तो हर धरती का एक वाइब्रेशन है, उस वाइब्रेशन के अंदर अगर आप फिट बैठ जाते हैं, उस वाइब्रेशन को आप समझ लेते हैं, तो ना आप ग्रो कर जाते हैं। आप कभी भी इस वास्तु के उसमें मत पड़िए कि वास्तु ना आपके घर से चालू होता है, वास्तु आपके सिटी से चालू होता है। देखिए कैसे सिटी में रह रहे हैं, कैसे लोगों के आसपास हैं, क्या माहौल है। आप बड़ा पिक्चर देखते हैं ना, उसके बाद आप नैरो डाउन कीजिए, अपने घर तक आइए। आप बड़ा पिक्चर नहीं देखोगे ना, आप मैक्रो नहीं देखोगे, सिर्फ माइक्रो देखोगे, बोलोगे कि यहाँ पे एक पेंटिंग लगा लेते हैं, यहाँ पे एक लेते हैं, ठीक है, काम करता है, मैं मना नहीं कर रहा, काम करता है, पर बड़े चेंजेस के लिए बड़े काम करने पड़ते हैं ना, बड़े चेंजेस के लिए बड़े सिटीज में जाना पड़ता है, उन जगहों पे जाना पड़ता है जहां पर आपकी किस्मत ने आपको बुलाना होता है। और ऐसा नहीं है, ये पता है 4th House ना, रिसेंटली मैं ना डीआरडीओ में एक साइंट अराउंड 70 साइंटिस्ट थे सिफीस लैब के, मैं उसके अंदर एक लेक्चर देने के लिए गया। वो लेक्चर योग तंत्र पे था, आयुर्वेदन ज्योतिष के ऊपर। तो it turn into debate, because मैं बोला आप चैलेंज कीजिए, मैं चाहता हूँ कि आप चैलेंज, आप क्वेश्चन पूछोगे ना तभी तो मैं वापस जाके इसके आंसर्स लेकर आऊँगा, और नहीं आता होगा तो मैं बोल दूंगा कि ये पॉसिबल नहीं है। तो ना किसी ने पूछा कि कर्म बड़ा या भाग्य, देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो मैं बोलता हूँ कि देखो आपको ना वाइफ कैसे मिलेगी ये आपका भाग्य है, आपको जॉब कैसा मिलेगा ये आपका कर्म है। D nine D ten simple सा कॉन्सेप्ट है। उसी तरीके से ना डी फोर जो है ना, चौथा घर केंद्र, वो ना आपका फादर का सारा पुण्य है। आपके लाइफ के अंदर जितना पुण्य आपने कराए ना, आपके फादर ने कराए, वो इवेंचुअली ये इस चीज में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा कि आपके घर में कितनी शांति है। आपके घर में शांति है ना, वो आपके फादर के ही किए हुए कर्म है। डी फोर एक ऐसा चार्ट है आपके जोडियाक के अंदर, या 4th House ऐसा जोडियाक है जिसके अंदर ninth lord, natural ninth lord जाके एक्सॉल्टेड होता है। जब तक फादर नहीं होते ना घर में, जब तक कोई, ध्यान रखिएगा लाइफ के अंदर, जब अगर आप इस स्टेज पे आ गए हैं कि आपको किसी से डर नहीं लगता या आपको कोई डांटने वाला नहीं बचा, ये बहुत चिंता का विषय है क्योंकि अब जो है आपका पतन निश्चित है। लाइफ में हमेशा कोई एक ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो लगातार आपको ये बताए कि ये गलत हो सकता है, आपके ब्रेक्स हल्के रखे। और वही 4th House है, क्योंकि 4th House ना आपकी मोरालिटी है, 4th House आपके घर है, आपका, आप कौन हैं, मतलब आप किस घर से आते हैं, वो घर इंपॉर्टेंट है। तो 4th House के अंदर अगर बेनिफिट्स मिल जाए, फोर्थ लॉर्ड अच्छी जगह पे चला जाए, फोर्थ लॉर्ड सेकंड में चला जाए, थर्ड में आ जाए तो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग मिलती है, सर्वार्थ चिंतामणि। फोर्थ लॉर्ड फिफ्थ में चला जाए, आपका सारा का सारा पुण्य आपके बच्चों में, मतलब आपके घर में जैसे जैसे आपके घर में जैसे छोटे बच्चे आते रहेंगे या आपके घर में जो बहुत सारे ज्ञान की बातें होती रहेंगी, उसकी वजह से आपका पुण्य फलित हो रहा है। चौथे का कनेक्शन छठे घर से हो जाए तो आपको पता है कि मटर्नल फैमिली की वजह से घर के अंदर हमेशा ट्रबल रहेगा, मदर की हेल्थ में ट्रबल होगा। और इसका जो फीडबैक है, इसका जो प्रॉब्लम है वो ये है कि आप ना नानी के घर से या किसी ऐसे व्यक्ति के घर से, जैसे नानी हो गई या बुआ हो गई या फिर भांजे हो गए, जवाई हो गए, इन लोगों से कभी भी पैसे मत लीजिएगा, या इनके घर पे जाके कभी भी आप ना, आप जब जब इनके घर में जाएंगे ना तब तब आपको लाइफ में और ट्रबल्स आने चालू होंगे। मेरे को याद है कि एक ना एस्ट्रोलॉजर ने एक चार्ट देखा और बोला कि आपको प्रॉब्लम इसलिए है प्रॉपर्टी का क्योंकि आपने बचपन में नानी के घर में बहुत टाइम तक रहे हो, वो सही में नानी के घर में जाके रहे थे, बुध की दशा थी वो, उसी वजह से ना बाद में आके उनको प्रॉपर्टीज में प्रॉब्लम आया। और जैसे जैसे उन्होंने नानी को मतलब अपने मामा को वापस करना स्टार्ट किया, उनकी प्रॉब्लम सॉल्व होने चालू हो गए। ये किसी और एस्ट्रोलॉजर का प्रेडिक्शन है, मेरा नहीं है। फोर्थ लॉर्ड सेवेंथ हाउस में जाए, मतलब एक केंद्र दूसरे केंद्र में चला जाए, तो आपको पता है अब आपकी जो खुशी है ना, आपको जो कंफर्ट लेवल है वो आपके पार्टनर्स के थ्रू आना है। अगर ये दोनों अच्छे जा बैठ जाएं, किसी अच्छे घर में चले जाएं, बहुत अच्छी बात है। नहीं है मान लीजिए फोर्थ एंड सेवन तो दोनों एट्थ में है ना, तो समझ लीजिएगा शादी होगी और आपका घर छूटेगा और आगे आके ट्रबल्स आनी चालू होंगी। फोर्थ लॉर्ड अगर नाइन्थ में है, ये रेयर कॉम्बिनेशंस हैं कि आपका फैमिली बहुत रिलीजियस फैमिली बैकग्राउंड से आओगे और ये लीनेज है फोर्थ लॉर्ड नाइन्थ हाउस में। इसका मतलब यह है कि मदर ने बहुत अच्छा धर्म आपको सिखाया है, ट्रांसफर हुआ है। फोर्थ अगर टेंथ में आ जाए, ऐसा व्यक्ति ना घर के अंदर ही दुकान खोल लेता है, मतलब वर्क फ्रॉम होम है बेसिकली। फोर्थ और टेंथ का कनेक्शन है, फोर्थ और टेंथ में है तो ऐसा व्यक्ति घर के अंदर ही काम करता है या घर से ही काम करने की कोशिश करता है, पर मेंटली बेचैन रहता है फोर्थ लॉर्ड टेंथ में। फोर्थ लॉर्ड इलेवेंथ में आ जाए। वैसे 4th House का हमने एक वीडियो करा हुआ है, fourth lord in different houses, वो आप देख सकते हैं। पर जो ऑब्जेक्टिव है फोर्थ इलेवेंथ का, एक दूसरे से छः आठ है कि आपकी जितनी ज़्यादा इच्छाएं हैं, ग्यारहवां घर, आपके जितने ज़्यादा दोस्त हैं, आपका जितना बड़ा सर्कल है, उतनी ज़्यादा कम आपकी लाइफ में शांति है। तो शांत रहने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा लोगों से इच्छाएं नहीं करनी चाहिए। तो ये था 4th House पे लेक्चर। आपके जो कमेंट्स हैं मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आंसर करूंगा, जो इस वीडियो के क्वेश्चंस होंगे। आई होप कि कुछ समझ में आया होगा 4th House के regarding, and I will see you guys next time. Thank you, bye bye.